नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 6 जुलाई गुरुवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा चुनाव की रणनीति व सूबे के नेताओं की जिम्मेदारी को लेकर दिल्ली में आज गुरुवार सुबह साढ़े दस बजे कांग्रेस मुख्यालय में बैठक होगी। बैठक को लेकर प्रदेश कांग्रेस के सभी बड़े नेता दिल्ली में मौजूद रहेंगे। इसके अलावा के सी वेणुगोपाल और सुखजिंदर सिंह रंधावा भी मीटिंग में मौजूद रहेंगे। वहीं मुख्यमंत्री ashokgehlot वर्चुअल रूप से बैठक में जुड़ेंगे। sachin pilot भी मीटिंग में मौजूद रह सकते हैं। वहीं संभवतः rahul gandhi भी मीटिंग में मौजूद रह सकते हैं। इस दौरान राजस्थान को लेकर कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा होगी, क्योंकि आलाकमान अब चुनाव से पहले सब कुछ साफ-साफ करके चलने के मूड में है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार राजस्थान कांग्रेस संगठन में रिक्त चल रहे पदों का मामला सुलझने का नाम नहीं ले रहा है। प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा और प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने बीते दिनों जिला अध्यक्षों और प्रदेश सचिवों के नाम की जो सूची दी थी, उस पर आलाकमान ने असहमति जताई है। दोनों दिग्गज इसमें संशोधन कर इसे बैठक में पेश कर सकते हैं। करीब उनतालीस जिलाध्यक्षों के पद रिक्त चल रहे हैं। जयपुर में गुजारे भत्ते में पचपन हजार के सिक्के देने के मामले में कोर्ट ने पति को सिक्के खुद बैंक में जाकर जमा करवाने के आदेश दिए। फैमिली कोर्ट एक ने पत्नी सीमा कुमावत की एप्लीकेशन पर आदेश देते हुए पति को कहा कि ये पचपन हजार के सिक्के कोर्ट के बाबू की मौजूदगी में स्वयं जाकर बैंक में जमा करवाएं। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा, पत्नी का अकाउंट नहीं होने के कारण ये सिक्के उसके पिता नाथूलाल कुमावत के अकाउंट में जमा करवाए। वहीं पति दशरथ कुमावत ये सिक्के अपने बैंक अकाउंट में भी जमा करवाकर पत्नी के पिता के अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकता है। दोनों ही सूरतों में एक माह के अंदर इसकी रसीद कोर्ट में सबमिट करनी होगी। राजस्थान विधानसभा की बैठक चौदह जुलाई से होगी। विधानसभा के बजट सत्र को ही अभी जारी रखा है। विधानसभा सचिवालय ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। पिछले तीन साल से बजट सत्र को ही लगातार रखा जा रहा है। विधानसभा की कार्यवाही तीन से चार दिन चलने की संभावना है। चौदह जुलाई को विधानसभा की कार्य सलाहकार समिति की बैठक होगी, जिसमें कामकाज तय होगा। चौदह जुलाई को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू विधानसभा में आएंगी। राष्ट्रपति सदन को संबोधित करेंगी। विधानसभा की तरफ से राष्ट्रपति को निमंत्रण भेजा गया है। आजकल में राष्ट्रपति भवन से मुर्मू के दौरे का आधिकारिक प्रोग्राम जारी हो जाएगा। बीस हजार करोड़ से बने ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे को लेकर आठ जुलाई को bikaner आ रहे प्रधानमंत्री narendra modi की जनसभा को सफल बनाने के लिए प्रदेश के आला भाजपा नेता और मंत्री जुट गए हैं। bikaner से केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल के साथ ही भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ सभा के लिए जुट गए हैं। मोदी के दौरे को लेकर मैराथन बैठकें की जा रही है। आगामी शुक्रवार को सीपी जोशी और नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ भी bikaner पहुंच रहे हैं। वे यहां सामाजिक, व्यापारिक और महाविद्यालय अध्यक्षों मोर्चों की बैठक लेंगे।
राजस्थान की दूसरी वंदे भारत ट्रेन का ट्रायल रन बुधवार दोपहर किया गया। जोधपुर से रवाना होकर ट्रेन शाम चार बजकर बीस मिनट पर पाली रेलवे स्टेशन पहुंची। यहां पहले से ट्रेन के इंतजार में शहरवासी खड़े थे। ट्रेन रुकते ही फोटो और सेल्फी लेने की होड़ लग गई। कई उत्साही युवक तो ट्रेन के अंदर चढ़ गए, उन्हें बाद में उतारा गया। ट्रेन करीब पाँच मिनट रुकी, फिर आगे मारवाड़ जंक्शन की तरफ रवाना हो गई। अब लोगों को ट्रेन के रूटीन में शुरू होने का इंतजार है ताकि वे भी 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली इस ट्रेन में सफर कर सकें। डीआरएम पंकज कुमार सिंह ने बताया कि पीएम मोदी 7 जुलाई को इसका उद्घाटन करेंगे। देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री के पौत्र दिवाकर शास्त्री आज 6 जुलाई को राजस्थान में अजमेर के तीर्थराज पुष्कर आएंगे। यहाँ पवित्र पुष्कर सरोवर की पूजा अर्चना तथा ब्रह्मा जी मंदिर में दर्शन भी करेंगे। दिवाकर शास्त्री का उद्योगपति रिजू झुंझुनवाला की जवाहर फाउंडेशन की ओर से स्वागत एवं अभिनंदन किया जाएगा। Indian Space Research Organisation Chandrayaan three की लॉन्चिंग 13 जुलाई को कर सकती है। इसको लेकर तैयारियां लगभग पूरी है। श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर में बुधवार को चंद्रयान थ्री की इनकैप्सुलेटेड असेंबली को एल वी एम थ्री के साथ जोड़ा गया। इसरो ने वीडियो ट्वीट करते हुए इसकी जानकारी दी। अगर चंद्रयान थ्री का लैंडर चांद पर उतरने में सफल होता है तो भारत ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। इससे पहले अमेरिका, रूस और चीन चंद्रमा पर अपने स्पेसक्राफ्ट उतार चुके हैं। राजस्थान हाईकोर्ट ने गृह सचिव की अनुमति से फोन सर्विलांस पर लेने के आदेश को अवैध करार देते हुए उसे रद्द कर दिया। साथ ही भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को निर्देश दिया है कि सर्विलांस कार्रवाई के दौरान की गई रिकॉर्डिंग और उससे प्राप्त संदेशों को नष्ट करने दिया जाए। इसका अदालत में लंबित आपराधिक प्रकरण में इस्तेमाल नहीं करने को भी कहा है। इसे राजस्व मामले में भ्रष्टाचार के चर्चित मामले में एसीबी को बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने अपने आदेश में तल्ख टिप्पणी की है कि इस तरह के मनमानी वाले आदेश मूल अधिकार का हनन करने वाले हैं, जिसकी अनुमति नहीं दी जा सकती। bikaner में बच्चों की चोरी और फेरबदल की आशंकाओं को खत्म करने के लिए सरदार पटेल मेडिकल कॉलेज ने बड़ा निर्णय किया है। अस्पताल प्रशासन ने अब मां बच्चों के हाथ पर टैगिंग करने का निर्णय किया है। सरदार पटेल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर गुंजन सोनी ने बताया कि पीबीएम अस्पताल के जनाना विभाग में बच्चा चोरी तथा बच्चा बदलने की आशंका सहित मानवीय भूल आदि घटनाओं पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से अब टैगिंग व्यवस्था शुरू की गई है। राजस्थान ही नहीं, देश के किसानों में इस वक्त सरसों बेचने की होड़ लगी है। खासतौर से राजस्थान सरसों बेचने में आगे है। अलवर मंडी में प्रतिदिन 1500 कट्टे उतर रहे हैं और बिक रहे हैं। ये हाल अलवर मंडी का ही नहीं, खैरथल, खेड़ली, भरतपुर, डीग सब जगह यही हाल है। वजह है कि पिछले एक सप्ताह से सरसों के रेट में जबरदस्त तेजी आई है।
राजस्थान में विधानसभा चुनाव के ऐलान से पहले कांग्रेस और भाजपा में हलचलें तेज है। इसी बीच दिल्ली में अगले एक पखवाड़े में कांग्रेस और भाजपा दोनों ही पार्टियों की उच्च स्तरीय बैठक होनी है, जिसमें कई बड़े नेताओं को अहम जिम्मेदारियाँ दी जा सकती है। कांग्रेस में sachin pilot और भाजपा में vasundhara raje को बड़ी ज़िम्मेदारी दी जाने की चर्चाएँ हैं। किसी भी राज्य के विधानसभा चुनाव में दिग्गज नेताओं की इलेक्शन कैंपेन कमेटी के चेयरमैन पद पर नज़र होती है, क्योंकि ये वो व्यक्ति होता है जिसके पास पूरी पार्टी के चुनाव प्रचार की ज़िम्मेदारी होती है। दक्षिण पश्चिमी mansoon राजस्थान में आज गुरुवार को फिर तेजी पकड़ने वाला है। इस दौरान प्रदेश में बिजली की चमक, बादलों की गरज के साथ हल्की तो कहीं भारी बारिश होगी। इस संबंध में मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर ने 18 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार अलवर, बारां, भरतपुर, दौसा, झालावाड़ और कोटा में भारी और अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, धौलपुर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक और उदयपुर जिलों में मेघ गर्जन व बिजली की चमक के साथ हल्की बारिश होगी। इसी तरह शुक्रवार को बारां, भरतपुर, धौलपुर, झालावाड़, करौली, कोटा, सवाई माधोपुर और पश्चिमी राजस्थान के bikaner में भारी तथा अजमेर, अलवर और भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, दौसा, जयपुर, झुंझुनू, टोंक तथा सीकर में हल्की बारिश होने की संभावना है। इसे लेकर भी मौसम विज्ञान केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। भाजपा कोर कमेटी की बैठक 9 जुलाई को सवाई माधोपुर में होगी। चुनावों को देखते हुए ये बैठक काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। कमेटी की बैठक राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष की मौजूदगी में होगी। दो दिन चलने वाली बैठक के स्थान का चयन जल्द ही कर लिया जाएगा। कोर कमेटी के सदस्यों के अलावा भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष एवं प्रदेश महामंत्री भी इस बैठक में शामिल हो सकते हैं। कुछ अन्य प्रमुख नेताओं को भी बैठक में बुलाया जा सकता है। शिव भक्तों के लिए भारतीय डाक विभाग ने नई पहल शुरू की है। अब भक्तों को घर बैठे ही बाबा काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग का आशीर्वाद और प्रसाद मिलेगा। डाक विभाग ने सावन में ये व्यवस्था शुरू की है। श्रद्धालु अब मनी ऑर्डर से सीधे बनारस के बाबा काशी विश्वनाथ का प्रसादी और पूजन सामग्री मंगा सकेंगे। इसके लिए भक्तों को दो सौ इक्यावन रुपये का मनी ऑर्डर करना होगा। बुकिंग होने पर डाक विभाग की ओर से सात से नौ दिन में प्रसादी घर पर पहुंचा दिया जाएगा। सावन की शुरुआत होने पर पहले दिन मंगलवार को सात लोगों ने धौलपुर के प्रधान डाकघर में बुकिंग कराई। पोस्ट कार्ड अब गुजरे जमाने की बात हो गई है। नए युवाओं को तो शायद पीले रंग का वो पोस्ट कार्ड याद ही नहीं होगा, पर जयपुर के डेप्यूटी मेयर पोस्ट कार्ड के जरिए राजनीति में एक मुकाम पाना चाहते हैं। वो पोस्ट कार्ड के जरिए विधायक बनेंगे। इसके लिए उन्होंने एक फॉर्मूला आजमाया है। वो मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र की जनता को संदेश लिखा एक पोस्ट कार्ड भेज रहे हैं। इसमें जो इबारत लिखी है उस संदेश के जरिए वो जनता में अपनी पैठ बना रहे हैं। जनता को उनका संदेश भा रहा है। इसके पीछे डेप्यूटी मेयर पुनीत कर्णावत का मकसद मालवीय नगर विधानसभा से भाजपा का टिकट पाकर विधायक बनने का है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगी कुछ और बड़ी खबरों के साथ।